जैश्री राध हैं, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में पणाव पुझेश्री भाई जी कहते हैं, भगवन नाम की चमतकारी महिमा भगवन नाम लेना जब से शुरू किया, समझना चाहिए कि तभी से जीवन की असली शुरुवात हुई है भगवन नाम में ऐसी अलोकिक शक्ती है, कि वह च्छन भर में महान से महान गंदगी को धूकर परम निर्मल एवं शुद्ध कर डालती है नाम लेने वाले का भला होने में किंचित भी संदेह नहीं है, नाम और नामी दो वस्तु नहीं है भगवन नाम पाप धो देगा, विशुद्ध कर देगा, भगवान से मिलने की आतुरता पैदा कर देगा भगवन नाम जीप पर आते हैं, ऐसा सोचना चाहिए, कि भगवान के साथ हमारा इस पर्ष हो रहा है भगवन नाम के समान, विशुद्ध करने वाली अन्य कोई वस्तु नहीं है जहां भगवन नाम का जोर-जोर से कीर्दन होता है, वहां का सारा वायू मंडल, महान पवित्र हो जाता है भगवान के नाम का जब सुभे, आग खुलते ही शुरू कर दें, और रात्री को जब तक जगता रहें, तब तक चलता रहें भगवन नाम का उच्चारण करते समय, महान से महान रसका अन्भव करें, और ऐसी भावना करें, कि मेरे शरीर में जो साड़े, तीन करोड रोएं हैं, उन सबसे भगवन नाम का ही उच्चारण हो रहा है जीब से नाम लेते समय, कान से उसे ठीक ठीक सुने, तो वह ध्यान सहित नाम जप हो गया इस कल्यूग में और साधन भले ही कठिन हूँ, पर जीब से नाम लेने में कोई कठिनाई नहीं है नाम जपते जाओ, और भव सागर से तरते जाओ, गो स्वामित उसीदाजी ने कहा है गाई राम गुनगन विमल, भव तर बिन ही प्रयास भगवन नाम को जिसने अपना लिया, भगवान उसके अनायास ही अपने बन जाते हैं भगवन नाम भगवान के चर्णों में भक्ती लगा देगा, जैश्री राधि